नियुक्ट वेलकम टू गोफ़ा अग्रिकल्चर तो गईज आज के लेक्चर में हम जो टॉपिक डिसकुस करेंगे वह इन कंटिनुवेशन है लेक्चर नुबर 23 जिसमें मैंने एक ओर्डर डिसकुस किया था हैमिप्टेरा और मैंने उसमें आपको बताया था कि हमिप्टेर जो ओर्डर है उसके दो सब ओर्डर होते हैं हेट्रोप्टेरा और हमोप्टेरा तो लास्ट लेक्चर में हमने हेट्रोप्टेरा के इंपॉर्टेंट फैमिलीज को डिसकुस कर लिया है और आज के लेक्चर में हमारा जो टार्गिट है वो है इंपॉर्टेंट फैमिलीज पढ़ेंगे और इनके characters पढ़ेंगे important बात कि मैं इन हर families के आपके जो insects हैं उनकी images last slide पर दे दूँगा इन regular जैसे मैंने first number पर और कोई family पढ़ाई है तो आपको जो first image होगी उस slide की वो आपका उसी family का होगा second image second family से related होगी ठीक है तो इस जो sub order है हमारा homoptera उसके अंदे total 13 families है बदर 13 important families है तो जो सबसे पहला जो important family है वो है सिका डीडे ठीक है psychats भी कहते हैं इनको ठीक है तो इनमें जो important characters है या फिर important जिन चीज़ों से हम इनको पहचान पाते हैं उसमें कहा है कि males के पास special sound producing organ होता है उनके abdomen के base पे जो दो large plate के form में present होता है अब जैसे each species जो होंगे इस family के मतलब एक family बहुत सारी species हो सकती है तो उनके species के अंदर में जो भी अलग-अलग insects हैं उनके sounds जो होते हैं different होते हैं और साथ-साथ इनमें hearing organ या यानि टेंपनम जो कहते हैं टेंपनम चाहे वो निम्फ हो चाहे वो adult हो सब में टेंपनम भी present होता है अगर हम इनको देखते हैं तो इनके जो wings होंगे वो completely transparent होंगे सिर्फ हमें उनमें veins दिखेंगी मतलब veins जैसे leaf अगर हम देखें तो veins veins वाला area हो जाता है और veins के बीच वाला area होता है तो veins के बीच वाला area completely transparent होता है यह क्या करते हैं एक को ले करते हैं trees के उपर या फिर छोटे छोटे चोटे twix पे और जब एक से जैसे निम्फ निकलता है तो निम्फ क्या होता है जमीन पर गड़ जाता है tree पे से या फिर twix पे से और वह soil के अंदर इंटर कर जाता है और soil के अंदर जाने के बाद जो root है जो twix था उसका root जो है उसके sap पे feed करता है तो यह जो हो गया sika dda का यानि sika dda जो family है उसका character हो गया है ठीक है इनका जो life cycle है insect का वह 13 to 17 years का होता है तो यह इनके basic characters हो गए ठीक है जो image है आप last slide के first image में देख सकते हैं मतलब first जो image है वो sika dda का ही है ठीक है अब जो second आता है वो है membra sida इनका जो सबसे अच्छा example है वो है tree hoppers ठीक है तो tree hoppers में अगर हम बात करें तो यह सबसे पहले इनको देखते है ना तो यह उस तरीके से लगेंगे जैसे कि किसी tree पे या फिर किसी tweak पे thorns लगे हुए है ठीक है या फिर thorns बोलो या फिर other कोई plant part है ठीक है इनका जो pronotum होता है इतना large होता है कि वो body का जो head है उसको completely cover कर लेता है और abdomen का भी कुछ part जो है वो cover हो जाता है ठीक है प्रोनोटम जो है जो body देखो abdomen को cover कर रहा है तो कुछ जो wings का reason है उसको भी वो cover करता है ठीक है इनका जो wing होता है conceal मैंने बता दिया प्रोनोटम जो होता है उसको cover कर लेता है ठीक नेम फ़र एडल दोनो tree sap को suck करते है ठीक है और देखो जो भी कोई insect होता है जो sap को suck करता है उनका एक stage आता है honeydew का ठीक है यानि honeydew क्या है उनका कह सकते हैं कि liquid है जिनमे सुगरी लिक्विड है जिसको छोटे-छोटे insects यानि ants वगरह जैसे हो गए वो उसको क्या करते हैं खाते हैं या फिर उनका वो food होता है ठीक है तो नेम फ़र एडल जो है tree sap को लेते है दो हमारे important इनकी families हो गई ठीक है थर्ड जो है वो है सेरकोपीडे सॉरी सिकाडेली डे जो है उसका थर्ड फैमली है जिसमें आपके जो best example है वो लीफॉपर्स या फिर जैसेट्स ठीक है इनके जो insects होते इलोंगेट होते हैं with a wedge से body ठीक है इनका जो body का color होगा बहुत ही अ होता है उनके double row spines निकले होते हैं उसके उपर ठीक है अगर हम ओवी पॉजिटर का बात करें ओवी पॉजिटर मैंने last to last lecture ने बताया था ओवी पॉजिटर का मतलब क्या हुआ कि ओवी पॉजिटर क्या होता है कि उनका female special organ होता है जो कि एक deposition में help करता है जैसे इंसेक इस तरीके से sideways मतलब कहते हैं एक सामने से बढ़ना हुआ head के through बढ़ना हुआ और एक वक ही left या right बढ़ना हुआ ठीक है तो यह इस तरीके से दौरते हैं यह भी क्या है plant part को सक करते हैं और disease को transmit करते हैं ठीक है जैसे tumro disease of rice होता है वो इनी इंसेक्स से green leaf hopper से ही क्या होता ह है spread होता है ठीक है अब जो fourth है वो है sercopede इनके जो example है जो prominent example है वो है frog hopper ठीक है इनका नाम frog hopper इसलिए है कि यह mini frogs के तरह या फिर tiny frogs के तरह resemble करते हैं मतला इनके जो adults होते हैं वो छोटे-छोटे spines भी कहते हैं यह फिर crown sword spines भी कहते हैं अगर इनके nymph को देखे तो वो soft होते हैं whiteish होते हैं और कहां रहते हैं वो froth में रहते हैं मतलब live inside the froth froth के जाग अब यह froth बनता कहां से है ठीक है from the liquid feed from the elementary canal जो liquid उन्होंने खाया है न जो उनके adult ने ठीक है यह फिर जो इनके खाया है उनके elementary canal से वो secret हो जाता है ठीक है और वो ही क्या होता है उसी froth के अंदर जो है इनके names वगर जो छोटे-छोटे-शोटे insects हैं वो रहते हैं क्योंकि soft bodied हैं तो वो अंदर उनको nutrition मिलता रहता है ठीक है और बाद में जो froth है evaporation से उड़ जाता है और मतलब जो भी बज जाता है froth हो evaporation से उड़ जाता है और जो insect है वो अपने आपको grow करता है उसी medium में या फिर कह सकते हैं कि उसी के अंदर में ठीक है तो यह 4 हो ग अब जो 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 है में वाइरल डिजीज को ट्रांस्मीट करते हैं राइस में अब जो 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 शिक्स्त नंबर पर है वो है लोफोपीडे लोफोपीडे एक important family है इस हम अप्टेरा का जिसमें अगर इंसेक को देखे तो head जो होगा एक snout की तरह होता है snout कहने का मतलब है कि लंबा सा मू होगा उनका आगे की तरफ निकला हुआ hind trochanter is directed backward जो trochanter के है वो leg apart है ठीक है तो hind leg का जो trochanter होता है वो पीछे की तरफ निकला होता है hind basi tarsus basi tarsus जो होता है tarsus के बाद होता है is moderately long जो पीछे का जो basi tarsus है वो मतलब पीछे वाले पैर का वो moderately का होता है long होता है और सारे basi tarsus के comparison में इसका example हो गया sugarcane leaf hopper ठीक है उसमें अगर हम देखते है जो nymph है और adult है वो भी क्या करते है sap को सक करते हैं जिसके वज़े से क्या होता है can juice का quality और quantity होता है दोनों घड़ जाता है या फिर कम हो जाता है ठीक है तो यह हो गया लुफोपीडे का अब जो हमारा seventh number है वो है इसमें पी आप देखोगे तो silent है इन इन इंसेक को हम बोलते है jumping plant lies ठीक है तो इसमें अगर हम देखें तो इनमें जो इनका main movement का जो तरीका है वो है leaping leaping मतलब high jump करके ठीक है यह एक तो jump हो गया frog type और एक हो जाता है long distance पर jump करना ठीक है एक पर यहां कूदे फिर यहां से बहुत long jump लेगे कूदना ठीक है यह insects होते है small होते है और very active होते है ठीक है और इनका जो mainly movement होता है जैसे बहुत active है तो leap करके यह फिर fly करके ठीक है और अ चोटे होते हैं ठीक है इनका hind length जो होता है more muscular होता है and suited for jumping क्योंके लिए वो उस और ज्यादा यूज़ कर रहे है इसलिए वो ज्यादा muscular होता है there is a prominent basal vein in the four wing formed by the fusion of radius, median and cubitis यह इनके veins हो गया है यह तीन veins जो मिलते है तो उनका जो prominent basal vein है वो प्रोमिनेंट हो जाता है इनके जो nymph होता है उस लगिस होता है और मैंने example तो पहले ही आपको बता दिया है कि जैसे में तो होगे jumping plant lyse इसका example है और अगर हम बात करें तो sylid hetrosila cubana एक इसका example है और यह insect देखने में भी आपको बहुत सुन्दर से दिखते हैं इनके wings भी जोंगे transparent होते हैं सिर्फ उनके wings होते हैं वो ही दिखते हैं तो हमने साथ families पढ़ लिए है जो आठ हुआ है इलेरो डीडे है ठीक है स्पेलिंग है A-L-E-Y-R-O-D-I-D-A-E इन में जो important example है वो है white flies और हम जानते है white flies जो हैं बहुत खतरनाक और बहुत ज़्यादा devastating insect है बहुत सारे crops के लिए और main white flies जो होते हैं virus के carriers होते हैं यह कैसे होते हैं minute insects होते हैं which superficially resembles tiny moth छोटे-चोटे-चोटे मोच के तरह दिखेंगे इनके wings जो होते हैं अपैक होते हैं यानि clearly wings के पार हमें दिखेगा नहीं dusted होते हैं and white powdery waxing के उपर present होता है wing venation is much reduced इनमें जो venation है यानि wings के अंदर wind है वो कम दिखेंगे आपको या फिर कह सकते हैं कि कम spread करते हैं इसमें ठीक है जो होता है जब एक निंफ दूसरे निंफ में convert होता है ना निंफ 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 तो जो बीच वर जो time होता है time कह सकते कि जो insect बीच में बन रहा है उन्सको इन stars बोलते हैं तो सेसाइल होते हैं scale life scale की तरह होते हैं और waxing covering होता है उनके उपर अगर metamorphosis में अगर देखें तो homometabolus या फिर holometabolus होता है due to presence of quescent stage prior to the emergence of the adult और बहुत important example है इसका cotton white fly ठीक है अफिडे नाम से ही लग रहा है इन में क्या हो सकते है अफिट्स ठीक है और में plant lice कह सकते हैं उनको अफिट्स को plant lice भी कहते है और green flies भी कहते है इनका body जो था पियर सेप्ट होता है ठीक है a pair of cornicals और wax tube is present on the dorsal the fifth or the sixth abdominal segment कहने का मतलब है कि one pair wax tube present होते है इनके fifth or sixth abdominal segment पे which secrete wax like substance ठीक है देख secrete amount of honeydew कहने का मतलब है कि ज्यादा honeydew secretion करते हैं जिसके उपर ant feed करती है और इस पर fungus growth भी होता है aphids are known for their extraordinary fidensity कहने का मतलब कि aphids का जो growth है जो अंडे देने की capacity है वो बहुत जादा होता है और इनका जो short life cycle है और जो pathogenicity है यह भी क्या होता है बहुत जादा होता है मतलब कहने का होता है कि इनका जो life cycle है short और जो infection rate है वो बहुत जादा होता है इनका जो life cycle हो complex भी होता है और इनमें हम देखते है कि alternation of generation भी पाया जाता है they feed on the plant sap and disseminate plant diseases जैसे cotton aphid जो है वो जिसका scientific name aphys gossipy होता है ठीक है तो यह हो गया हमारा 9th aphidae family जो 10th है वो है cocidae spelling है c-o-c-i-d-a-e इसमें scale insects आती है यह फिस soft scales कहते हैं वो present होता है मतब वो insects इस family के अंदर आते हैं इनमें sexual dimorphism present होता है male जो होते हैं अगर बात करें तो बड़े होते हैं long antenna होता है lateral eyes होती है और vestigial mouth part present होता है mesothric enlarged होता है जिनमें अगर बात करें तो APR of wing present है and two wings present होती है इसमें hind wings जो होते हैं reduce होते हैं reduce होने का मतलब के होता है वहाँ पे सिर्फ halters present होते हैं जैसे हम चोटा लेखते थे इसमें halters present होते हैं house flies में ठीक है अगर female को बात करें तो body segmentation जो होता है indistinct होता है मतलब हम अगर head thorax और abdomen को अलग से पचान नहीं पाएंगे body wall जो होता है naked होता है and covered with the waxy coating ठीक है they are wingless देख रहो male में wings हैं लेकिन इन में wings नहीं होता है और यह भी plants आपको सख करती है the first instar name is active and is known as crawler जो पहला उनका instar बन रहा है जो first name बन रहा है बहुत active होता है इसको में लोग crawler बोलते हैं C-R-A-W-L-E-R ठीक है which molds and becomes the legless कहने का मतलब है कि उसके बाद जो हो जाता है वो legless बन जाता है example है coffee green scale caucus viridis ठीक है अब sorry slide मैंने चेंज नहीं किया मैं इस ही family के बारे में discuss कर रहा था अब जो next 11th number हमारा family है वो है diaspidae ठीक है spelling है D-I-A-S-P-I-D-I-D-A-E armored scale ठीक है इनके जो insects होते हैं उनके पास उनका जो scale है वो armored मतलब बहुत hard होता है adult female lacks antenna legs and wings मतलब adult जो female होगी में antenna नहीं होगा leg भी नहीं होगा wing भी नहीं होगा the body is covered by hard waxy cell like substance इसले इसका नाम के है armored scale ठीक है example coconut scale ठीक है तो यह बहुत चोड़ा सा family हो गया 12th number पे जो है वो है keridae spelling है K-E-R-R-I-D-A-E इसके example है lack insect बहुत important है क्योंकि यह जो insect है हम commercially भी use करते हैं ठीक है इनका जो character है जो अगर हम बात करें तो females होती है highly degenerate without legs, wings and antenna इन में leg भी नहीं होता है इनके female में wings भी नहीं होता है antenna भी नहीं होता है the body is irregular globular ठीक है कोई भी shape इनका fix नहीं होता है female में body is enclosed in a thick resinous cell इनकी जो body होती है एक thick resinous cell के अंदर present होती है example क्या हो गया lag insect ठीक है lassifer lag का जो इसका scientific name होता है ठीक है अगर हम बात करें कि इनका use क्या है तो जो उनका dermal gland होता है वो secret करता है lag को जिसका हम लोग use करते हैं हम stick lag मतलब यह में लिग बात करते हैं इनका dermal gland है वो में stick lag provide करता है ठीक है और जो हमारा last family है वो है pseudo cocida अभी हमने 10th number पे cocida पढ़ा था ठीक है आप 10th number पे देखो cocida जिसके बारे मैंने discuss किया था तो जो last है वो pseudo cocida कहते हैं इसको और इनके जो prominent example है वो क्या है मीली बग्स इनका body जो होता है elongate होता है ovalin shape होता है body segmentation is distinct head thorax and abdomen दिखता है उनमे body जो cover होता है long radiating thread ठीक है जो की बनता है मीली secretions है इसलिए इसका नाम जो होता है मीली बग्स होता है ठीक है functional legs are present in all instars कहने के बदल है जितने भी instars बन रहे हैं जितने नीम्स बन रहे हैं उनमे सब में functional legs present होता है मतब उन leg का use करते हैं वो instars wings जो है absent important याद रखना है इनमे wings present नहीं होता है example क्या हो गया coconut millibug ठीक है नीम फेर एडल जो है यह भी यहाँ पे sap पे dependent है और sap को suck करते है और यह जो है formation करते है spindle leaf का sorry जो spindle leaf बनता है coconut वगरह में coconut का आपने leaf देखा और spindle बनता है उसको क्या करते है effect करते है यह उनका जो leaf का formation है उसमें इनको problem create करते है तो I hope आज का lecture जो है थोड़ा सा theoretical जादा था और मैंने difference courses कर रहा है कि आपको difference create करके बताऊं कि in different families को क्यों हम different way में पढ़ते हैं और इनकी different families में क्या differences है तो thanks for watching this video till then stay tuned अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को subscribe करो और follow the Instagram channel जहां पर आपको हमारी upcoming videos की notification, quizzes और बहुत सारे notices यह कह सकते कि आपको prior information वहाँ पर मिल जाएंगी हमारे upcoming videos यह फिर upcoming events के बारे में ठीक है और किसी को भी इस lecture का PDF चाहिए तो वो हमारे telegram channel gopher agriculture से जाकर इसको download कर सकता है चले मिलते है next lecture में बाबाई